Good morning guys welcome to my new vlog और आज के व्लॉग की शुरुआत हो रही है मंदिर जाने के साथ। आज मेरे साथ है, आप देख सकते हैं मेरे अग्रज विनोद जी। विनोद जी हेलो बोल दो।
हेलो।
और आज दोस्तों हम लगे हुए हैं अजंडी बूबू के मंदिर में, अजंडी बूबू के थान में। तो आज वहाँ थोड़ा सा हमको पाठ पंचामृत करना है, थोड़ा सा मंदिर की शुद्धाई करनी है। तो वहीं हम आज जा रहे हैं। सुबह सुबह आप देख सकते हैं मौसम यहाँ का। ये देखिए आप, कल शाम यहाँ बारिश हुई थी और अभी हॉल लगा हुआ है। बहुत अच्छा मौसम हो रखा है दोस्तों। मंदिर जाने के लिए परफेक्ट मौसम है, क्योंकि जो आपको पता ही है पहाड़ों के जो थान होते हैं वो अधिकतर हाइट में होते हैं, तो कम से कम डेढ़ दो किलोमीटर की चढ़ाई है। अगर धूप होती तो हमारी बहुत आफत आ जाती, पसीने से हम तरबतर हो जाते। और वहाँ पे बहुत अच्छी जगह पे मंदिर है, बिल्कुल टॉप में। वहाँ से नीचे देखोगे ना बिल्कुल डर लगती है। जैसे आप उत्तरायणी के कौतिक में चरखे में बैठे होंगे तो एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ से आप चरखा नीचे आता है, वहाँ पे कैसी हक कुछ ऐसी नहीं होती है, वैसे ही होता है। और पहाड़ों में रास्ते खुद बनाने पड़ते हैं, जो जहाँ से चल गया वहाँ से रास्ता बन गया, तो उन्हीं रास्तों को फॉलो करना होता है। अब तो फिर भी जगह जगह थोड़ा सरकार की योजनाओं से खड़ंचे बन गए हैं, लेकिन यहाँ अभी उतना डेवलप नहीं हो पाया है। अब यहाँ पे पिरूल इकट्ठा कर रखा है, ये पिरूल गाय बच्चों के बिछावन का काम करता है। विनोद जी कुछ कहना चाहेंगे?
कुछ नहीं कहना चाहेंगे, अभी सांस फूल रही चढ़ाई।
<laughs> अभी बहुत चढ़ाई है दोस्तों, इतनी धार हम चढ़ के आ गए हैं। वो देखिए हम वो नीचे से आ रहे हैं और हमको वो ऊपर जाना है। और विनोद जी अभी आराम फरमा रहे हैं। बोलो अजंडी बुबू की
जय।
तो दोस्तों अजंडी बुबू के बारे में बता दूं, ये हमारे लोक देवता हैं। अजंडी बुबू को वनु का देवता भी कहा जाता है। शायद आपके गांव में भी अजंडी बुबू को पूजा जाता होगा, अपने आमा बुबू से पूछना। अजंडी बुबू दोस्तों जंगल में भटके हुए यात्रियों को, इंसानों को रास्ता दिखाते हैं। आपने अपने आमा बुबू से स्टोरी भी सुनी होगी कि एक फौजी घर आ रहा था और वो रास्ता भटक गया जंगल में, तो उसको अजंडी बुबू ने घर तक पहुंचाया। साल में इनको भी एक बार जरूर पूजा जाता है।
अब हम आ चुके हैं प्लेन वाले रास्ते पे।
तो दोस्तों अजंडी बूबू के बारे में बात चल रही थी, उनके लिए एक वो बना के ले जाते हैं, लोहे की लाठी टाइप की बनाई जाती है, क्योंकि बूबू जाट खूनन ने। तो आप देखना कहीं पर भी जो अजेंडी का थान होगा वहाँ पे आपको लोहे की दराती और लोहे के ऐसे नुकीले लट्ठी वहाँ पे बैठे होंगे अजंडी बूबू के थान में। ये पहचान होती है अजंडी बूबू की। जब कभी कभी जैसे पूजने में ढील हो जाती है, ठीक है, और जैसे नैनांग नहीं दी या इस साल पूजा नहीं हुई, तो ये चेष्टक भी दिखाते हैं अपनी याद दिलाने के लिए, अपना स्मरण कराने के लिए चेष्टक भी दिलाते हैं। चेष्टक में यही होता है कि जैसे किसी का गोर ब्याह रखा है और वो अचानक से दूध देना बंद कर देगा, ठीक है, सोना बंद कर देगा, या किसी की किसी के भैंस की अचानक से तबीयत खराब हो जाएगी, उसको लक्कू बाय जैसा पड़ जाएगा, ठीक है। तो ये चेष्टक होते हैं अजंडी बूबू के। तो जितने भी गांव वाले होते हैं इसलिए अजंडी बूबू की पूजा भी करते हैं कि ताकि घर में धौ धिनाली हमारी बनी रहे, गाय बच्चियाँ अच्छे से सोते रहें और खूब धन धान्य और दही दूध हो जाए। जब किसी का गोर भी आता है तो अजंडी बूबू के थान में दूध भी चढ़ाने के लिए जाते हैं। अजंडी बूबू के बारे में बस मुझको इतना ही पता है, और जितना मैंने सुना उतना मैंने आपको बता दिया। अगर आपको कुछ अजंडी बूबू के बारे में स्टोरी पता है, उनके किस्सों के बारे में पता है, उनकी कहानियाँ आपने सुनी है, तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपके गांव में अजंडी बूबू का मंदिर है या नहीं, ये भी मुझे कमेंट करके बताना। ये देखो हमको खड़ंचा मिल गया।
अब मंदिर थोड़ा ही दूर है।
अच्छा, इसका मतलब मंदिर आने वाला है। मौसम अभी भी अच्छे से खुला नहीं है, बादल लगे हुए हैं, बारिश आने की प्रबल संभावना है, बट अजंडी बूबू हमारे साथ हैं तो वो तब तक बारिश को रोके रखेंगे, बादलों को अपना जट दिखाएंगे कि अभी मत बरसना, मेरे नाती पूजा करने के लिए आ रहे हैं। उसके बाद उनको सुक्यार संतोष घर पहुंचने दो, फिर बारिश करेंगे वो। और देख लेना, ये मेरा विश्वास है। तो गाइज बस हम कुछ ही पलों में मंदिर में पहुंचने वाले हैं। ये देखिए आप, यहाँ टॉप में है ये मंदिर। तो दोस्तों ये है अजंडी बूबू का थान, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये पत्थर का ही मंदिर है, ये घर टाइप का ही है, ये छोटा सा मिनी हाउस, ठीक है, बिल्कुल पटाल वटाल बिछा के इसकी छत और ऊपर से सल का पेड़ आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसकी साफ़ सफाई करते हैं, क्योंकि कई दिनों से यहाँ पूजा नहीं हो रखी होगी, तो साफ़ सफाई करनी ज़रूरी है। विनोद जी साफ़ सफाई कर रहे हैं। फिर इसके बाद थोड़ा सा हम इसकी लिपाई घसाई करेंगे अच्छे से मंदिर में, और उसके बाद थोड़ा सा पूजा पाठ और पंचामृत वगैरह छिड़केंगे, ठीक है। और ये दोस्तों ये है मन्यो, ठीक है, पहाड़ों में जहाँ पे खाना वाना बनाया जाता है, ठीक है, तो उसको बोला जाता है मन्यो। तो ऐसी मन्यो बनाई जाती हैं जंगलों में, मंदिरों में, ये बरसात से बचने के लिए, ठीक है, ताकि बरसात के मौसम में भी यहाँ पर खाना बन सके और हम खा सकें। मैंने आपको बताया था दोनों तरफ भ्याव है, ये आप देखो, ये मंदिर के नीचे भी भ्याव है, ये देखिए आप कितना कितना बिल्कुल तीव्र भ्याव है। अगर कोई यहाँ से स्लिप होगा ना तो उसके बचने की चांसेस माइनस ज़ीरो परसेंट है। इतना नीचे जूम करके यहाँ से जाएगा। और उस साइड को भी नीचे भ्याव है, वो इतना डेंजर नहीं है। मैं अभी आपको उधर ले लेके जाऊंगा, वहाँ से तो और भी ख़तरनाक दिखता है। तो फिलहाल ये ब्लॉग तो बनते रहेंगे। फ़िलहाल मैं क्या करता हूँ, पूजा कर लेता हूँ, ठीक है, उसके बाद आपको अच्छे से तसल्ली से दिखाऊंगा। जोले यो वीडियो देखनी उना घर में इस बाबुन का उनार गोर बचन का सुखियार संतोष दरिया खूब धो दिनाय उना घर में है जो खूब भिगोत खायलन, खूब घी बनायलन और मणि एक किलो घी हमन के दियालन। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा होगा, जैसे जहाँ पे शिव शंकर भगवान की पूजा होती है तो उनके साथ उनके गण मण आदि देवता भी पूजे जाते हैं। ऐसी जहाँ पे देवी माँ की पूजा होती है तो उनके साथ काल भैरव की भी पूजा होती है, आपने देखा होगा जैसे वैष्णो देवी में होता है, ठीक है। तो ऐसे ही हमारे पहाड़ों में भी जो लोक देवता होते हैं तो उनके साथ एक असिस्टेंट देवता भी होते हैं जिनकी पूजा की जाती है, उनके बिना वो पूजा सफल नहीं मानी जाती है। जैसे कि परसों में आपने देखा होगा हमने नैनांग दी थी तो हमारी वो कुल देवी थी, ठीक है, तो हमने साथ में मसान को भी पूजा। तो ऐसे ही जो हमारे जो अजंडी बूबू हैं तो इनके साथ बाण की पूजा होती है। अजंडी बूबू बाण उन्हीं ने, ठीक है ना, तो बाणों की पूजा होती है। तो उन बाणों का भी मंदिर में आपको दिखाता हूँ, आइए देखिए। यो बाणा मंदिर छु, ठीक है ना, ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे स्थापित किया गया है, यहाँ पे भी हमने पूजा पाठ करी है। तो अजंडी बूबू के लिए दाल भात पूरी प्रसाद का भोग लगता है। और बाण के मंदिर में स्पेशली क्या बनती है, खिचड़ी बनती है और खिचड़ी चढ़ाई जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ भी हमको पता होनी चाहिए। और मेरा प्रयास रहता है दोस्तों कि मैं आपको पहाड़ में होने वाली हर एक पूजा, हर एक गतिविधि और हर एक क्रियाकलाप की जानकारी अपने व्लॉग्स के माध्यम से दूं। बस आपको यूं ही प्यार करते रहना है, सपोर्ट करते रहना है, ठीक है, और व्लॉग को शेयर करते रहना है। अब देखो मैं यहाँ जा रहा हूँ, ये देखिए, ये देखिए कितनी भयानक चट्टान है। अभी मैं टॉप पे हूँ दोस्तों, हमारे ऊपर कोई नहीं है, मतलब हम अपने क्षेत्र की टॉप वाली ऊंचाई पे हैं। बाहर को क्या बोलते हैं वो जो पिकनिक पे आते हैं, सेल्फी पॉइंट। एक सेल्फी पॉइंट और सुसाइड पॉइंट दोनों एक साथ बन सकते हैं, ये वैसी जगह है, ठीक है। तो आपको सेल्फी खिंचाते टाइम और ब्लॉग बनाते समय काफ़ी केयरफुल रहने की ज़रूरत है, वरना ब्लॉग के चक्कर में आपका कांड हुआ रहेगा। ये देखो दोस्तों, अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये चट्टान देख रहे हो आप? अब देखिए यहाँ से आप, ये नीचे भ्याव है दोस्तों, और नीचे एक गाड़ है, अभी उसमें बहुत कम पानी है। हम वो नीचे से आए हैं, एक गांव वहाँ है, शायद आप वहाँ गाने बज रहे हैं, आप सुन पा रहे होंगे। मर जाएंगे हम मर जाएंगे वाला गाना चल रहा है वहाँ पे। हो मर जाए। इन पत्थरों में बैठने में भी बड़ा मज़ा आता है। जब पूजा होती है ना, यहाँ पूजा पाठ हो जाती है, खाने का इंतजार हुआ रहता है, भोग वोग लगने की बारी होती है, तो यहाँ पे पत्थरों पर बैठ के गपशप मारने का मज़ा ही कुछ और है दोस्तों के साथ। दोस्तों देखो आप, ये हल्द्वानी दिल्ली वाले आते हैं, वो तो सेल्फी खिंचाने में रह जाते हैं इन पत्थरों में। हमारे भी आते हैं ना रिश्तेदार, एक ही तुम्हारे रिश्तेदार नहीं होते, हमारे भी होते हैं। तो उनका यही काम रहता है, यहाँ पे पूजा में कम ध्यान रहता है, सेल्फी में ज़्यादा ध्यान रहता है। अब आप ये मत बोलना तू भी तो ब्लॉग कर रहा है, तो ब्लॉग तो मैं पहले पूजा होने के बाद कर रहा हूँ दोस्तों। और दूसरी चीज़ ये है कि आपको दिखाना भी बहुत ज़रूरी है। मेरा मकसद कुछ और है, मेरा मकसद ये क्या कहते हैं सेल्फी वेल्फी अपलोड करके लाइक्स पाना नहीं है, आप लोगों तक जानकारी भी पहुंचाना है। विनोद कहाँ हेला? हाँ हेला। तो दोस्तों जो चीज़ जितनी पुरानी होती है और जितनी नेचुरल अवस्था में होती है ना, वो उतनी प्यारी लगती है। और ऐसे मंदिरों में जब आप पूजा पाठ करते हो तो आपको एक मना शांति का एहसास होता है। जो आपके चारों ओर का जो वातावरण होता है ना, वो आपको मतलब आपका मन खुश कर देता है। जो पहले से जो मंदिर बनाए गए थे ना, उसमें प्रकृति को बचाने का, प्रकृति के साथ खिलवाड़ न करने का भी संदेश था। आप यहाँ के थानों को देखिए, जो वहीं आसपास के जो पत्थर हैं उन्हीं से वो मंदिर बनाए गए हैं, ठीक है। ज़्यादा उसमें कोई तड़क भड़क या बिल्डिंग सीमेंट कंक्रीट वगैरह नहीं किया गया, और वही अच्छा भी लगता है। आजकल क्या होता है, सौंदर्यीकरण के नाम पर आ, जो मंदिर की जो मूल संरचना है उससे खिलवाड़ कर दिया जाता है, वो कहीं ना कहीं सही नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मंदिर का सौंदर्यीकरण मत करिए, आप मंदिर का सौंदर्यीकरण करिए, जो टूरिस्ट वहाँ आ रहे हैं उनको सुविधाएं दीजिए, रोडें पहुँचाइए, लेकिन जो जहाँ पे मूल शक्ति विराजमान है ना, उससे खिलवाड़ मत करें। जैसे लोग क्या करते हैं, नौले धारों का सौंदर्यीकरण करते हैं, सरकार से खूब पैसा आता है, ठीक है, लेकिन वो क्या कर देते हैं, जहाँ से वो रिस रिस के पानी आ रहा था, जो पटाल हमारे बुजुर्गों ने लगाया था, जो पत्थर को जैसे तराश के बिल्कुल नेचुरल धारा बनाया था, वो धारे वारे पटाल वटाल सब उखाड़ के अपना इतना बड़ा पाइप लगा रहे हैं। ये गलत हो रहा है। आप क्या कर सकते हैं कि जो भी वो धारे से पानी आ रहा है, थोड़ा सा दूर में एक टंकी बना सकते हैं, ठीक है। तो जो धारे का पानी जो मिसयूज हो रहा है वो टंकी में चला जाए और वहां से पूरी जनता को पानी पीने के लिए चला जाए, ये हो सकता है। लेकिन उसी धारे को पूरा उखाड़ के उसमें टाइल वाइल बिछा के, तो कहीं ना कहीं उसमें जल स्तर में भी कमी आ रही है, आपने नोटिस किया होगा, ठीक है। और दूसरा श्याम अलग से बादी जाता है उसमें। ये बुबू जी की लाठियां हैं। जैसे बोला जाता है ना कि शंकर भगवान को चंदन अति प्रिय है और विष्णु भगवान को तुलसी प्रिय है, सत्यनारायण की कथा होती है तो कदली चढ़ाई जाती है, है ना। तो ऐसे ही जब अजेंडी बुबू की पूजा होती है तब ये ये जो लाठी है इसको चढ़ाना बहुत ज़रूरी होता है, इसके बिना पूजा सफल नहीं होती है। तो कभी भी जब भी यहाँ गांव वालों की पूजा होती है तो वो अपने साथ एक ये लोहार से ये बना के लाते हैं। जैसे अजंडी बूबू बोल रहे हैं, बूबू जी को क्या चाहिए, लाठी तो चाहिए, फिर लाठी से टक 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 करके तभी तो वो हमारे जंगलों की रक्षा करेंगे, गाय बच्चियों की रक्षा करेंगे। अब आजकल तो खैर गाय बच्चियाँ कौन पाल रहा है, लोगों ने बहुत कम कर दी हैं, लेकिन पहले के लोगों में, पहले के लोगों का इतना विश्वास था भगवान पे कि यार देखो, पहले के लोग जंगल में अपने गुरबा ऐसे छोड़ देते थे तो भगवान भरोसे थे वो। पचास पचास साठ साठ बकरियां होती थी, ठीक है। तो एक अपने मन को धैर्य रखने के लिए यार चलो इष्ट देव हैं, अजंडी बूबू हैं, वो हमारे पशुओं की रक्षा करेंगे। तो इसीलिए उनको लीक सीख दी जाती थी साल में कि तुम्हारी कृपा से हमारा सब कुछ अच्छा हो रहा है, धौजनाली हमारी अच्छी है, ठीक है, बकरियों का व्यापार भी अच्छा चल रहा है। तो बूबू जी जंगल में रक्षा करते थे ग्वालों की भी और क्या कहते हैं पशु पक्षियों की भी। तो इसीलिए अजंडी बूबू को वनों का देवता भी कहा जाता है। अजंडी बूबू के जहाँ भी थान होंगे वो ऐसे ही जंगल में होंगे और इतनी ही हाइट पे होंगे, ठीक है नहीं, ताकि पूरे क्षेत्र में नजर रख सकें। तो दोस्तों पूजा पाठ हो चुकी है, विनोद जी ने भी खूब सहयोग किया, साफ सफाई करी। विनोद जी काफ़ी स्वच्छ दिल के इंसान हैं और पूजा पाठ में इनका बहुत मन लगता है। तो फाइनली अब हम घर जाने की तैयारी है। और अभी सुबह के कितने बज रहे होंगे विनोद जी?
आठ आठ साढ़े आठ हो रहा।
हैं? आठ साढ़े आठ का टाइम हो रहा होगा क्योंकि हम सुबह आ गए थे और मौसम ने भी बिल्कुल साथ दिया। देखो अजंडी बूबू की शक्ति देखो दोस्तों, अभी तक बारिश नहीं हुई है, ठीक है, अच्छे से पूजा पाठ होगी और हम घर भी पहुंच सकते हैं। मौसम भी अच्छा है, ना हमको धूप लगी ना गर्मी लगी। तो दोस्तों लास्ट में मेरा यही अनुरोध है, जो लोग भी अभी अभी व्लॉग देख रहे हैं हमारे साथ आप जयकारा लगाएंगे, बोलो अजंडी बूबू की अजंडी बूबू की और जो जो नाती उनके व्लॉग देख रहे हैं उनकी भी जय।
जय, जय, जय।
अजंडी बूबू का प्रसाद है, घर का केला। पिथौरागढ़ की जो भूमि है दोस्तों वो तो चाय के लिए बहुत उपयुक्त है। आपने चौकोड़ी बगान का नाम सुना ही होगा, बेरीनाग टी स्टेट का नाम बहुत पुराने अंग्रेजों के ज़माने से थे, पर अब तो सब कुछ ऐसी ही है। मैं आपको दिखाता हूँ चाय का बगान दोस्तों, ये देखिए यहाँ लगा है ये चाय का बगान। पर यार इन्होंने यहाँ पे तार बाड़ भी तोड़, अच्छा है तार बाड़, सॉरी अभी जो हो गया था एलओसी पार कर दी मैंने, कोई मेरे को महकाएगा तो नहीं। ये देखिए दोस्तों, ये है चाय के पेड़, आप देख सकते हैं। तो ये किसी की ज़मीन होगी, उसमें ये लगा रखे हैं और एक दो आदमी भी रखे होंगे इनकी देख रेख करने के लिए। और फिर सीजनल जब भी इनकी कटिंग होती होगी तब गांव की लेडीज इसमें काम करती हैं। ये भी मैंने आपको लगे हाथों दिखा दिया मंदिर के साथ साथ। अभी मेरे को क्या प्याज जैसी आ पड़ी, तेरे फोन में फोटो मेरी इजा कुछ ही को छुता। कभी कभी मेरे को ऐसी झांक जैसा आ जाता है।
चला।
हम्म लो की पकड़ना है कि? सो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं घर में और अभी हम जा रहे हैं पहले झिड़जा के वहाँ, थोड़ा उनको अशीक वशीक दे देंगे। जाना तो पहले तालकुड़ था, लेकिन विनोद जी ने कहा आज हमारी घर होते हुए चलेगा, कई दिन से मुलाकात नहीं हुई है। <laughs> आहू मेरे जाट ज, ओ जाट ज कोई ना आया ले भैया सब आ गए। मालकुड़ वाले तो घर में कोई है नहीं, अब तालकुड़ चलते हैं।
नमस्कार। ठीक ठाक छी?
और ठीक ठाक।
ल बे थारे पंचामृत छिड़क दिनु त्यो मैं पहले। हाँ ओम पवित्रो पवित्रो वा सर्वावस्थांगतो पिवाय समरेत पुंडरीकाक्षाय सब अभ्यंतर शुचि ले थपिले।
तुमने भी है अब
क्या
अब
मस्त हो पी। कंजूसी नगर दुई तीन बार दिनन क्या?
हम्म अब।
तकम हो तो दोस्तों हमारे पहाड़ों में रिवाज होता है, शायद आपके वहाँ भी होता होगा, हर जगह होता होगा। जैसे कोई मंदिर में जाता है तो घर आके वो अपने से बड़ों के पैर छूता है, आशीर्वाद लेता है और जो भी मंदिर की असीका है, प्रसादी है, वो उनको देता है।